Hello friends, welcome back to my channel. Potli bag ने महारानियों के ख़जाने से लेटेस्ट फैशन तक का सफ़र तय किया है। आपकी होम मेकर फ्रेंड्स ने इसे अपनी क्रिएटिविटी से अलग अलग अंदाज में पेश किया है। तो चलिए देर ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसकी लंबाई चौड़ाई 10-10 इंच लेनी है। मैं इसे कैनवास पेपर में बना रही हूँ। एक पीस को ऐसे ही रहने देना है और चार पीस को इस तरह से कट कर देना है। दोनों पीस को कैनवास पेपर में इस तरह से आयरन की हेल्प से अटैच कर लेना है और बीच में स्टिच भी कर लेना है। इस तरह से चार पीस इस शेप का रहेगा और एक सिंगल रहेगा। बेल्ट की चौड़ाई अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैंने इसमें दो इंच डाला है और ये पाँच इंच का फैब्रिक लिया है, इसे फोल्ड करके इसमें हुक को अटैच कर दिया है। और ये लाइनिंग वाले फैब्रिक को भी उसी शेप में कट करना है। चार पीस ये और एक पीस दस बाई दस का सिंगल लेस अटैच करने के लिए। दोनों साइड टॉप स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा जिप को कट कर लीजिए और दोनों पीस को इसके साथ दोनों साइड से अटैच कर लेना है। इस तरह से अटैच कर लेना है। और जो हैंडल का फैब्रिक है जिसमें हुक लगा है, दोनों को मिलाते हुए स्टिच कर लेना है इस तरह से। देखिए हैंडल ऊपर आ गया और नीचे वाले सिंगल पीस पर फैब्रिक को उल्टा करते हुए इसके साथ अटैच करना है। आप चाहें तो कच्ची सिलाई भी दे सकते हैं, पिन के साथ अटैच करना है। देखिए इस तरह पिन के साथ मैंने अटैच कर लिया है। अब सारे पर स्टिच कर लेना है। अब इसे जिप वाले साइड से सीधा कर लेना है।
ये पूरी तरह बनकर तैयार हो गया है। इसमें अब लाइनिंग वाले फैब्रिक को अटैच करना है। लाइनिंग वाले फैब्रिक को भी सेम उसी तरह अटैच करना है जैसे इस फैब्रिक को अटैच किया है। इस तरह से सारे को अटैच कर लेना है। एक साइड से खुला छोड़ना है उसके अंदर डालकर अटैच करने के लिए। इधर मैंने हाफ हाफ इंच फोल्ड किया है। हैंडल में लेस को अटैच कर लेना। आप बिना लेस का भी बना सकते हैं, चॉइस आपकी है। इसमें भी लेस को अटैच कर लेना है नीचे बॉर्डर पे। इस तरह से अटैच कर लेना है। जिप को खोलकर लाइनिंग वाले फैब्रिक को उल्टा ही रहने देना है और इसके अंदर डालेंगे और अटैच करेंगे तो ये अंदर से सीधा हो जाएगा। पिन की हेल्प से, इसमें भी आप कच्ची सिलाई दे सकते हैं। पिन की हेल्प से सारे साइड से अटैच कर लीजिए, उसके बाद स्टिच कर लीजिए। इस तरह से सारे में पिन अटैच कर लेना है और इस तरह से स्टिच कर लेना है। बेल्ट पर दोनों साइड से एक एक इंच छोड़कर लेस को अटैच करना है ताकि फोल्ड करने पर ये हुक इसके अंदर अटैच हो जाए। हुक को इसके अंदर बीच में डालते हुए स्टिच कर लेना है। इस तरह से हैंडल बनकर तैयार है। इसकी लंबाई देखिए नौ इंच आ रही है। दस इंच का लिया था फैब्रिक, नौ इंच आ रही है। हाफ हाफ इंच सिलाई में गया। stitching बहुत अच्छी स्किल है। इसमें हमेशा कुछ नया नया ट्राई करते रहें, बहुत मज़ा आता है। मुझे तो बहुत मज़ा आता है। आई होप आप लोग को भी बहुत अच्छा लगता होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ नए आइडिया के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।